Hi friends, Akshay Kumar की film Bachchhan Paandey release हो चुकी है। फिल्म लोगों को काफ़ी पसंद भी आई है। लोगों का कहना है फिल्म फुल एंटरटेनमेंट है, पर वहीं फिल्म के रिलीज़ के कुछ घंटे बाद ही फिल्म पे हुई एक बड़ी कंट्रोवर्सी। और ये बड़ी कंट्रोवर्सी हुई है फिल्म के टाइटल को लेकर, Bachchhan Paandey. social media पर अब ट्रेंड करने लगा है boycott Bachchhan Paandey, boycott Bollywood. लोगों का कहना है कि फिल्म के डायरेक्टर एक मुस्लिम हैं। आपको बता दें कि इस फिल्म को Farhad Shamji ने बनाया है और अब लोगों का कहना है कि कैसे उन्होंने अपनी इस फिल्म में एक गुंडे को, एक गैंगस्टर को Bachchhan Paandey, पांडे नाम दिया है। उन्होंने कहा है कि अगर पांडे नाम की बात करें तो पांडे जो होती है वो पंडितों की कास्ट होती है और पंडित जो होते हैं वो पूजा पाठ में विश्वास करते हैं, भगवान की पूजा करते हैं। जिस तरह से फिल्म में दिखाया गया है कि गुंडागर्दी की जा रही है, कत्ल होते हैं, ऐसा पांडे नाम को लेकर क्यों दिखाया गया है? और अब इसी पर लोगों को गुस्सा आ रहा है कि कैसे ये जो हमारी हिंदुओं की कास्ट है उसका फिल्म में मजाक बनाया गया है। लोगों ने कहा है कि इस फिल्म को बॉयकॉट करना चाहिए, हिंदुओं की भावनाओं को ठेस पहुंचा है इस तरह के टाइटल से। एक यूज़र ने ट्वीट किया कि इस तरह की फिल्मों पर पैसा वेस्ट करना बंद करो। वहीं एक और यूज़र ने कहा कि आप अपनी फिल्म को तो हिंदू फेस्टिवल पर ही रिलीज़ करते हो, पर वहीं अपनी फिल्म के अंदर हिंदुओं का मजाक बनाते हो। यहाँ पर लोगों ने Sajid Nadiadwala पर भी सवाल उठाए हैं कि कैसे उन्होंने फिर से एक बार फिल्मों के थ्रू हिंदुओं की भावनाओं को ठेस पहुंचाया है। साजिद फिल्म के प्रोड्यूसर हैं। आपको बता दें कि फिल्म के रिलीज़ के कुछ ही घंटों में अब फिल्म के टाइटल पर यह विवाद मच चुका है।